गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका crazy crypto MINTOO में। उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। चलिए हम बात करते हैं मार्केट की। तो मार्केट में देखिए साहब कुछ नहीं है अभी करने के लिए, वही हाल जो हम लगभग एक हफ्ते से कंटिन्यू देख रहे हैं कि बीटीसी एकदम कुंडली मार के बैठा हुआ है, वहीं थोड़ा सा सौ डॉलर ऊपर सौ डॉलर नीचे, इससे क्या होना जाना है, कुछ नहीं होना इससे। बीटीसी आपका अभी बाईस हज़ार पाँच सौ चल रहा है जब मैं करंट में भी वीडियो बना रहा हूँ उस टाइम तक। तो भाई मैंने कहा ना कि सौ डॉलर ऊपर सौ डॉलर नीचे, जो कम से कम जो कम से कम हज़ार पंद्रह सौ डॉलर वेल्स ऊपर लेके जाती थी, उसको नीचे लेके आती थी, वो अब घट के आ गया है सौ डॉलर सवा सौ डॉलर पे। यही चल रहा है दो सौ बाईस हज़ार तीन सौ, बाईस हज़ार तीन सौ अस्सी, आज है बाईस हज़ार पाँच सौ, केवल ये चल रहा है। तो और यहाँ मज़े की बात तो ये है कि देखिए वेल्स भी बहुत ही शांति से बैठी हैं, वो कुछ नहीं बिल्कुल करना चाह रहे अभी, वो भी शायद बहुत ही कुछ उस इंतज़ार में है कि कुछ बड़ा करने के। देखिए ये वो कहते हैं कि तूफान आने से पहले की शांति है, वो आपकी बात ठीक है, लेकिन समस्या ये है कि यहाँ होने क्या वाला है ये किसी को भी कुछ भी प्रिडिक्ट नहीं है। आपके चाहे चार्ट्स कुछ भी बोलें या कुछ फंडामेंटल कुछ भी बोलें, और न्यूज़ तो कोई अभी न पॉजिटिव आ रही है न नेगेटिव आ रही है। बिल्कुल जो न्यूज़ निकल भी रही है वो भी आपकी केवल एसईसी की तरफ से ही आती है, यानी कि अमेरिका से निकलती है, और वो वहाँ से थोड़ा बहुत नेगेटिव ही निकलता है, पॉजिटिव तो वहाँ से भी कुछ नहीं है। फिलहाल स्टॉक मार्केट भी आपका एक तरह से साइड वे ही मान लीजिए, ज़्यादा उनमें भी उथल पुथल नहीं है। केवल आपका D Y D X index है वो ज़रूर आपका जो है इसके अपोजिट चल रहा है। तो यहाँ पर यही एक फ़र्क है कि D Y D X index और इसका तो छत्तीस का आंकड़ा रहता है। देखिए अगर वो ऊपर जाएगा तो बीटीसी नीचे जाएगा, ये नीचे जाएगा तो वो ऊपर जाएगा, बस यानी कि एक दूसरे का अपोजिट। तो वो ज़रूर यहाँ पर थोड़ा सा हम देख सकते हैं, लेकिन हमें देखिए अपने मार्केट से ज़्यादा मतलब है तो, लेकिन इसमें कोई बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव है नहीं अभी। तो भाई जब मार्केट खुद ही इतना शांत है, देखो हम तो आपसे भी यही कहेंगे कि आप भी फ़िलहाल जो है शांत ही रहिए तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि वो कहते हैं, मैंने आपको कल भी एक शाम के वीडियो में बोला था, अरुणवेद रोहिताश चैनल पर जो दिया था कि उड़ता तीर ना पकड़ो तो ज़्यादा अच्छा है। कई बार ये होता है बहुत ज़्यादा उतावले होते हैं, बहुत ज़्यादा जल्दीबाजी में कुछ ना कुछ कोई गलत डिसीजन ले पाते हैं, लेकिन हमें हमेशा मार्केट को देखना चाहिए। जब मार्केट शांत है तो फिर हमें भी शांत रहना चाहिए। ज़बरदस्ती कि हम वो कहते हैं उंगल ना करें तो ज़्यादा बेहतर है। उसमें होता क्या है, कई बार हम ज़्यादा होशियारी के चक्कर में और नुकसान करा बैठते हैं। तो जो भी है, लेकिन मार्केट फ़िलहाल जो है आपका अभी भी वही है जहाँ था, कुछ नहीं हो रहा है। इथेरियम आपका देखिए पंद्रह सौ पचहत्तर डॉलर पे चल रहा है, B N B two eighty nine यही है सेम हूबहू, और डॉज कॉइन आपका सेवन फाइव की सीरीज में चल रहा है।
और Shiba Inu, हाँ Shiba Inu जरूर जो पंद्रह से फिर दोबारा से चौदह की सीरीज़ में आ गया है, और कल इसका जो प्राइस था टेन की सीरीज़ में था, आज आपका जो है फोर टाइम जीरो इलेवन की सीरीज़ में Shiba Inu दोबारा से वापस आ गया है। थोड़ा सा हाँ अप ट्रेंड जरूर आया है इसमें, लगभग पौने तीन परसेंट के आसपास अप हुआ है। लेकिन ये सिर्फ वही है कि Shibarium, क्या Shibarium की न्यूज़ कहीं ना कहीं हाइप बन जाती है। आज भी Shibarium Twitter पर ट्रेंडिंग में है, तो इसलिए इसमें थोड़ा थोड़ा सा आपको अप ट्रेंड दिखाई दे रहा है। मैं आपको अभी BONE का भी दिखाता हूँ, देखें BONE में क्या चल रहा है। और चेन लिंक का तो मैंने आपको बताया ही कि इनका कॉइन बेस के साथ जो है कुछ ना कुछ चल ही रहा है, इस वजह से चेन लिंक में आपको एक और कुछ ना कुछ दिखाई देगा। मे भी हो सकता है आपको एक अच्छा खासा यहाँ रिटर्न मिल भी सकता है। लेकिन अभी थोड़ा सा जो मार्केट के हालात हैं उस हिसाब से यही कहूँगा कि अभी इसमें आप कुछ भी ना करें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि अभी मार्केट बहुत ही ज़्यादा शांत है। वोलाटाइल भी नहीं कहेंगे इसको, तो वोलाटाइल भी नहीं कहेंगे कि अप एंड डाउन, वो भी नहीं है अभी तो, ये बिल्कुल वो कहता है ठहर गया है सब कुछ एक जगह पे। तो बेहतर है आप भी इंजॉय कीजिए, होली का वक्त है, परिवार के साथ होली इंजॉय कीजिए, क्योंकि ज़रूरत नहीं है कि ज़बरदस्ती का कुछ किया जाए। अब देखते हैं अपने सीएमसी पेज पर अभी Floki का प्राइस जो है four time zero four one की सीरीज में चल रहा है, और मैंने आपको कल भी यही कहा था कि मुझे बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं है। देखिए आज wazirx एक्सचेंज पर लिस्टिंग होनी है, जब wazirx के पास अपना बहुत कुछ है ही नहीं, वॉल्यूम ही नहीं है उसके पास, वहाँ से लोगों ने अपना फंड मोस्ट मैक्सिमम जो है विड्रॉ कर चुके हैं, तो उस पर कोई बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आना नहीं था। और फिर देखिए सबकी हम लोगों की जो है Floki में फंडिंग पहले से ही पड़ी हुई है, तो और एक्स्ट्रा इसमें एक्सेस डिपॉजिट करने का मुझे समझ में नहीं आया। इसलिए मैंने आपको क्लियर कट कल शाम के वीडियो में बोल दिया था कि देखिए wazirx पे मुझे ज़्यादा यकीन नहीं है। अब मेरा अकाउंट बना हुआ है, बहुत मिनिमम बैलेंस उसमें मैंने रखा हुआ है, एक मेरे नाम मात्र के लिए अकाउंट ही आप मान लीजिए बस पड़ा हुआ है। लेकिन यहाँ पर Floki में कोई बहुत ज़्यादा इसका उछाल आएगा वो मुझे ऐसी कोई उम्मीद नहीं थी। इससे ज़्यादा तो सन क्रिप्टो पे अच्छा खासा उछाल इसका चलता ही रहता है। तो देख लीजिए, आपको अगर ठीक लगता है तो आप देख सकते हैं। बाकी मेरा फ़िलहाल इसमें इंटरेस्ट और नहीं है कि मैं इसमें और फंड डालूँ, मेरा फंड ऑलरेडी इसमें पड़ा हुआ है, उसी में मुझे कुछ प्रॉफिट दिखाई देगा तो मैं थोड़ा सा प्रॉफिट ज़रूर निकालूंगा। लेकिन मैंने आपको कहा ना, प्रॉफिट भी मुझे कोई बहुत ज़्यादा यहाँ नज़र नहीं आ रहा, तो आप थोड़ा नज़र रखिएगा। अगर आपने इन्वेस्टमेंट करना है तो आप अपने हिसाब से अपनी रिसर्च ज़रूर कीजिए, लेकिन मैं आने वाले वक्त में बहुत अच्छे आपको रिटर्न देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि धीरे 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 ही सही लेकिन बहुत कुछ इसमें अपडेट हो रहा है। कहीं ना कहीं रास्ता बहुत बड़े एक्सचेंज की तरफ को धीरे धीरे बन रहा है। आप यहाँ देखिए, अब कहाँ तो Floki में कोई लिस्टिंग नहीं हो रही थी बहुत दिनों से, और अब पर डे छोटा ही सही लेकिन लिस्टिंग ज़रूर होती है। कहीं ना कहीं इसकी छोटे मोटे एक्सचेंज पर पर डे लिस्टिंग चल रही है। तो ये क्या है कि एक रास्ता अच्छा बन रहा है, तो आप यहाँ पर होल्डिंग रख सकते हैं। मैं रखी, मैंने अपनी रखी हुई है, बाकी प्रॉफिट भी निकालता रहता हूँ, वो मैं आपको समय समय पे बता बताता ही हूँ। अब देखते हैं Bitgert में कुछ हुआ क्या अप एंड डाउन।
Bitgert देखिए साहब बिल्कुल साइड वे है, जैसे bttc Sideway हो गया वैसे ये भी साइड वे में ही चल रहा है। फिलहाल Bitgert जो है लगभग आठ परसेंट ऊपर है, तो अभी इनकी कोई बहुत बड़ी अपडेट इनकी भी नहीं है। लेकिन इनका तो देखिए जैसे जैसे बर्निंग इनकी नज़दीक आती जाएगी इनका प्राइस फिर अप होता जाएगा। लेकिन यहाँ आपको एक चीज़ समझनी पड़ेगी, देखिए Bitgert में प्राइस बढ़ रहा है। फर्स्ट बर्निंग बर्निंग के आसपास देखिए Bitgert का प्राइस तीस पैंतीस की सीरीज में चलता था। सेकंड बर्निंग पे प्राइस आपका 45 से 50 की सीरीज पे आ गया है। तो आप ये देखिए ये बढ़ रहा है, धीरे धीरे बढ़ रहा है बर्निंग के हिसाब से आप देखिए। और अब जब थर्ड बर्निंग होगी तो देखिए इसका प्राइस 55 से 60 की सीरीज तक पहुंच जाएगा। तो ये इम्पैक्ट है जो सप्लाई कम हो रही है उसका। लेकिन हम लोगों को क्या है कि वो चीज़ अभी नज़र नहीं आ रही, हम लोगों को चाहिए अचानक से तीन चार जीरो क्लियर किल हो जाए, तो वो देखिए होगा ज़रूर, लेकिन धीरे धीरे होगा। आप यहाँ पर बस अभी ये देखिए कि फर्स्ट बर्निंग पे क्या प्राइस चल रहा था उस टाइम पर, सेकंड बर्निंग हुई उस टाइम पर क्या चलता था, और थर्ड बर्निंग का मैं आपको बोल रहा हूँ कि पचपन से साठ की सीरीज में पहुँच जाएगा जब इसकी थर्ड बर्निंग हो जाएगी। तो बस थोड़ा सा पेशेंस रखिए, आपको कुछ ना कुछ हासिल ज़रूर होगा। शिवा स्वैप BONE में देखिए जैसे आ, उसमें पौने तीन तीन परसेंट के आसपास आपको Shiba Inu में आप मिला, लेकिन BONE में अभी ऐसा कुछ भी नहीं है। तो Shiba Inu का एक थोड़ा सा अलग हिसाब कभी हो जाता है, लेकिन BONE का तो यूज केस ही Shibarium है, और Shibarium की कोई ना कोई न्यूज़ अगर थोड़ी सी भी पुख्ता न्यूज़ आएगी तो देखिए BONE में का आपको अच्छा खासा स्पाइक यहाँ से यहीं से नज़र आ जाएगा। और मैंने आपको इसकी रेंज भी बताई हुई है, एक डॉलर और आपका वन पॉइंट फाइव डॉलर, और अभी वन पॉइंट फाइव पर है। अगर आपको इससे थोड़ा सा नीचे अगर जाता हुआ नजर आए तो आप यहाँ पर जिसने वैसे तो मोस्टली लोग बाइंग कर चुके हैं इसमें, और वो अच्छा खासा प्रॉफिट में भी हैं आज की डेट में भी, क्योंकि मैंने बाइंग जब करवाई थी उस टाइम पे पॉइंट एट डॉलर में ये चल रहा था, तो जीरो पॉइंट एट डॉलर पे जिसने किया वो आज भी अच्छा खासा प्रॉफिट में है। और मैं अब यही कहूँगा कि आप होल्ड रखें, उसको सेल ना करें, वो हमारा लॉन्ग टाइम वाला प्रोस्पेक्टस है तो उसको आप होल्ड कर रखें। बाकी मैंने हमेशा आपको बोला है कि आप पोर्टफोलियो दो रखिए, तो एक पोर्टफोलियो हमेशा प्रॉफिट बुकिंग के लिए। तो यहाँ पर और देखिए क्रैकन एक्सचेंज जो है अपना खुद का बैंक लाने वाला है। अब यहाँ मज़े की बात तो ये है, अगर ये कोई भी इस टाइप का बैंक आता है तो क्या सक्सेसफुल होगा, सवाल पहला तो यही है। उसकी वजह है देखिए कोई भी बैंक है तो बैंक एक्सचेंज खोलना एक आसान काम है, लेकिन बैंक खोलना इतना आसान काम नहीं है, क्योंकि बैंक के लिए आपको वहाँ की सरकार से आपको अथॉरिटी लेनी ही पड़ेगी, वहाँ सरकार से आपको परमिशन लेनी ही पड़ेगी। और कोई भी सरकार फिलहाल जब तक क्रिप्टो रेगुलेट नहीं हो जाता तब तक किसी भी बैंक को मुझे नहीं लगता कि परमिशन देगी, क्योंकि अभी तो क्रिप्टो पर ही सारा मामला फंसा हुआ है, पेच फंसा हुआ है। तो एक और कोई भी सरकार मुसीबत नहीं लेना चाहेगी कि बैंक इस तरीके से खुल जाए। बैंक खुलने का मतलब ये हो गया कि जो परमानेंट अपने ऑलरेडी जो सरकारों के बैंक हैं उनका फ्लॉप होना, सीधा सीधा। तो इसलिए कोई भी सरकार अभी बैंक की परमिशन नहीं देगी किसी भी क्रिप्टो एक्सचेंज को। लेकिन ठीक है, अपना क्राकन जो है, खैर इंडिया से तो कोई मतलब नहीं है अभी इनका, लेकिन जहां भी हैं, लेकिन ये अपना अगर आप बैंक खोल लेते हैं तो एक क्राकन के लिए बहुत अच्छी बात होगी कि उन्हें और किसी बैंक की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो बस यही मैं बता रहा हूं कि किसी और बैंक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मतलब कि जो ऑलरेडी बैंक एग्जिस्ट हैं उनका बाईपास हो जाना, और कोई भी सरकार ये बिल्कुल नहीं चाहेगी। देखते हैं ये कितना इस काम में सफल होते हैं। अगर ये सफल हो गए तो क्रिप्टो के लिए तो एक तरह से क्रांतिकारी कदम होगा, लेकिन जो ऑलरेडी एग्जिस्ट बैंक हमारे बैंक हैं उनके लिए बहुत ही आत्मघाती मामला हो जाएगा। तो देखते हैं ऊँट किस करवट बैठता है। फिलहाल तो क्राकन एक्सचेंज ने एक अच्छी शुरुआत की है, देखते हैं इस पर और क्या निकल के आता है। अब यहाँ पर और एक न्यूज़, सीजे बाइनेंस ने भी इसी पर ट्वीट किया है, भाई अगर इस तरीके से हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन वक्त बताएगा। तो ये थे कुछ अभी तक के अपडेट, बाकी मार्केट में कुछ नहीं है साहब, बहुत शांति है, तो आप भी शांत रहिए। होली का फेस्टिवल है, होली मनाइए, उसके बाद जो कुछ होगा अच्छा होगा, और अच्छा होगा हम आपको अच्छा अच्छा अपडेट करते रहेंगे समय समय पर। चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।